अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chicken mayonise samosa बनाने की रेसिपी। एक कढ़ाई में थोड़ा तेल गरम करेंगे, उसके अंदर एक चम्मच अदरक लहसुन और मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और दो चम्मच शेजवान सॉस के डालेंगे और उसको 40 से 50 सेकंड तक का स्लो फ्लेम पे भूनेंगे और नमक जो है उसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे क्योंकि शेजवान में भी नमक होता है। यहाँ पर मैं उबला हुआ चिकन ऐड कर रही हूँ। ये उबले हुए चिकन में मैंने इसको उबालने के टाइम नमक, पानी और हल्दी और अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट ऐड की थी और उसको बॉईल कर ली थी। ठंडा होने के बाद उसके रेशे अलग कर ली थी। यहाँ पे एक कप भर के मैं कैबेज डाल रही हूँ, मतलब पत्ता गोभी को बारीक बारीक काट के मैं इसके अंदर ऐड की हूँ। और ये पत्ता गोभी को हम लोग को बहुत ज़्यादा नरम नहीं करना है, बस थोड़ी देर तक का मतलब तीन से चार मिनट तक का जो है इसको भून लेना है अच्छे से, ताकि चिकन और शेज़वान के मसाले सबके साथ ये भून जाए। फिर गैस बंद करके ठंडा होने देना है। जब ठंडा हो जाएगा तो उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज और थोड़ी सी कोतमीर इसके अंदर ऐड कर देना है। और ये जो प्याज और कोतमीर आपको इसको पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद ही ऐड करना है। और उसके अंदर जो है जो प्याज की पत्तियाँ होती है, हरी प्याज की, उसको भी थोड़ा सा इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और तीन चम्मच जो है मायोनीज़ के ऐड कर देंगे और अच्छे से जो है मिक्स कर देंगे ताकि सारे वेजिटेबल्स और चिकन के साथ मायोनीज़ अच्छे से मिक्स हो जाए। समोसे की पट्टी लेंगे और जो भी हमने स्टफिंग बना करके रखे हैं वो इसके अंदर जो है भर देंगे और जैसा वीडियो में आपको दिखाया गया है उसके मुताबिक इसको फोल्ड कर लेंगे और सारे समोसे जो है हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे। उसके बाद जो है हम तेल गरम करेंगे और तेल गरम करने के बाद जो है आ, समोसे को मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक का फ्राई कर लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए सारे समोसे जो है तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने सब फ्राई भी कर ली हूँ। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।